तो जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, तो हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि हम कैसे थंब या फिर सिग्नेचर से और पर्सनल फ़ोटो लगाकर कैसे पैन कार्ड बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरा प्रोसेस इसी वीडियो में जान लेंगे। और अगर आपको बगैर सिग्नेचर या फिर बिना किसी नई फ़ोटो लगाए पैन कार्ड बनाना है तो आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को देख के भी आप आराम से पैन कार्ड बना सकते हैं। बट ये वीडियो देखते हो आप तो इसके अंदर आप पर्सनल जो भी आप फ़ोटो लगाना चाहते हो बगैर आधार कार्ड के, मतलब जिस आधार कार्ड में फ़ोटो है उसके अलावा दूसरी फ़ोटो लगा सकते हैं। साथ में आप थंब या फिर सिग्नेचर है वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। ओके, तो हम इस वीडियो के अंदर संपूर्ण जान लेंगे। उसके लिए आपको सबसे पहले ई मित्र पर जैसे आते हो तो यहाँ पे यूटिलिटी ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आप क्लिक करना होगा आपको। और इसके बाद में यहाँ पे सर्च करना होगा पी ए एन पैन। जैसे सर्च करते हो और स्पेस देते हो तो यहाँ पे आता, आ जाता है Securepe N S D L PAN card okay, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। और जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ वक्त लेगा और यहाँ पे थर्ड पार्टी पॉपअप खुल के सामने आएगा, इसको ओके कर देना है। और जस्ट इसके बाद में वेट लेगा और यहाँ पे सिक्योर पे की जो साइड है वो यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। नीचे यहाँ पे आ रहा है, एक तो आ रहा है दो आवर्स और एक आ रहा है बहत्तर आवर। आप अगर अच्छी तरह देख रहे होंगे तो यहाँ पे इस ई के वाई सी जो डॉक्यूमेंट है बिना अपलोड किए दो घंटे के अंदर, यानी कि दो घंटे के अंदर आपकी ईमेल आईडी पे आ जाएगा। और अगर आप ये सिग्नेचर का बनाते हो और डायरेक्ट डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो तो वो आपको बहत्तर आवर्स में मिलेगा। जो बहत्तर आवर्स वाला है उसके अंदर आप पर्सनल फोटो भी लगा सकते हो और सिग्नेचर भी लगा सकते हो। तो आपको बहत्तर आवर्स वाला आज मैं सेलेक्ट करके और इसको बना के बताने वाला हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है इंडिविजुअल, और यहाँ पे आपको जो भी कैटेगरी है, अगर मेल का बना रहे हो तो श्री, और अगर आ, मतलब लेडीज का बना रहे हो तो श्रीमती करना होगा। और अगर कोई जिसका शादी नहीं हुई है और वो लड़की है तो यहाँ पे कुमारी करना होगा। तो चलिए मैं आज लेडीज़ का बना के बता रहा हूँ आपको। यहाँ पे श्रीमती कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम लिखना होगा जो भी लेडीज़ है उसका, और यहाँ पे आपको मिडिल नेम अगर है तो, और यहाँ पे लास्ट नेम जैसा भी जिस भी कैंडिडेट का हो उसका। ओके, और यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी जो कि आधार कार्ड के अंदर होती है, वही आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, अदर डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखनी है। ओके, यहाँ पे आप मोबाइल नंबर एंटर करोगे, उसके बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सबमिट क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे एक मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए बोला जा रहा है, एक यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोला जा रहा है। जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया है वो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, और जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो यहाँ पे क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन नाउ पर। ओके, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका यूज़र नेम जो भी है आप डाल सकते हैं, चाहे तो आप ई मित्र का भी डाल सकते हैं। ओके, यहाँ पे आपका जो भी एड्रेस है वो एड्रेस डालते हुए जितना पूछा गया है यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है, और इसको ओ टी पी आने के बाद यहाँ पे वैलिड ओ टी पी पर क्लिक करना है, और ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पे वैलिड ओ टी पी पर क्लिक करोगे और यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करोगे तो उसके बाद में आपको सेम यहाँ पे जो मांगा जा रहा है मोबाइल नंबर, वो मोबाइल नंबर यहाँ पे मांगा जाएगा, और मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आई वो आपको ओ टी पी सबमिट करना होगा।
जैसे आप सबमिट करोगे तो यहाँ पे अगला प्रोसेस जो भी पैन कार्ड का होगा वो यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आपको कैंडिडेट का आधार नंबर डालना होगा और यहाँ पे सेम जो आधार कार्ड के अंदर नाम है कैंडिडेट का वो आधार कार्ड के अंदर देख लेना है और वो आपको यहाँ पे नाम डालना है। यहाँ पे आपको देख लेना है कि श्रीमती होना चाहिए अगर आप किसी महिला का बना रहे हो तो। ओके, जो भी मतलब जिस भी कैंडिडेट का बना रहे हो वो यहाँ पे देख लेना है ध्यानपूर्वक। और यहाँ पे अगर मेल का बना रहे हो तो मेल आना चाहिए, अगर फीमेल का बना रहे हो तो फीमेल का आना चाहिए। ओके, नाम और डेट ऑफ बर्थ अच्छी तरह मिलाने के बाद यहाँ पे अलाउ करना है और इसके बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको फिर से यहाँ पे डिटेल चेक करने के लिए बोला जाता है। अगर ठीक है तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आता है कि आपके पिता या माता पिता में से आप या फिर मतलब सिंगल माता पिता के मतलब कैंडिडेट हो। ओके, तो या फिर जो विधवा है उनके कैंडिडेट हो, अगर है तो यस करिएगा, वरना नो, इस पर आपको नो ही करना है। और जस्ट यहाँ पे आपको जो भी आपका पिताजी का नाम यहाँ पे पैन कार्ड के अंदर पता रखना चाहिए अगर किसी महिला का बना रहे हो तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको उसका हस्बैंड का नाम लिखना है, नहीं, यहाँ पे आपको पापा का ही नाम लिखना है, जो भी महिला है वो कितने भी साल की हो क्यों ना हो। ओके, तो इसके अंदर आपको पिताजी का लास्ट नेम लिखना है, यहाँ पे आपको पिताजी का फर्स्ट नाम, यहाँ पे आपको लास्ट जो मेडन नेम है वो आपको डालना है। सेम दोनों यहाँ पे ऊपर और सेम नीचे, यहाँ पे री इंटर फादर नेम, यहाँ पे भी सेम आपको वही डालना है जो ऊपर आप डाल रहे हो नेम। ओके, तो यहाँ पे इसके बाद में आपको पूछा जाता है कि आपके पेरेंट्स में से दोनों में से किसका नाम आप पैन कार्ड पर रखना चाहते हैं। तो अगर फादर का रखना चाहते हैं तो फादर पर क्लिक करिएगा, वरना आप मदर के भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे जिसका भी नाम आप पैन कार्ड पर रखना चाहते हो उसका नाम होना ज़रूरी है। अगर आप पिताजी का रखना चाहते हैं तो आप केवल पिताजी का नाम लिख के और यहाँ पे आप फादर पर क्लिक, क्लिक करके भी नेक्स्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं रहेगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको पूछा जाता है, यहाँ पे आपका जो सैलरी है वो सैलरी है या फिर इनकम जो बिजनेस करते हो जो भी है आपको जो उसके हिसाब से आपको करना है। अगर आपकी कोई भी इनकम नहीं है तो आपको नो इनकम पर क्लिक करना होगा। ओके, जस्ट यहाँ पे नीचे आपको इंडिया सेलेक्ट ऑलरेडी हुआ मिलेगा। यहाँ पे आपका जो भी मतलब एस टी डी कोड है वो आपको डालना होगा, जैसे कि इक्यानवे डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपको मोबाइल सॉरी ईमेल आईडी डालना होगा। ओके, जस्ट नीचे यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन मिलेगा, तो यहाँ पे रेसिडेंशियली कर लेना, आपको ऑफिस नहीं करना है। ओके, तो इसके बाद में आपको यहाँ पे फुल एड्रेस जो भी आपका आधार कार्ड में है वही डालना है। जैसे यहाँ पे आपका room number, plate number, plot number या डोर नंबर, ब्लॉक नंबर जो भी है वो यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे आपका विलेज नेम, यहाँ पे आपको पोस्ट एड्रेस जो भी है, यहाँ पे आपकी तहसील या फिर सब डिस्ट्रिक्ट लगता है जो भी लगता है आपका यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे आपकी टाउन या सिटी डिस्ट्रिक्ट जो भी है वो यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे आपकी कंट्री जो भी, जैसे कंट्री इंडिया है तो इंडिया डाल लेते हैं। और यहाँ पे आपका जो भी स्टेट है राजस्थान है तो राजस्थान या अदर है तो अदर डालना होगा। यहाँ पे आपका जो भी पिन कोड है वो यहाँ पे डालने के बाद आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे नो पर क्लिक करते हुए आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
यहाँ पे आपको area code, A O code, range code और ए ओ नंबर पूछा जाता है। तो यहाँ पे आपको इंडिया पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको जस्ट यहाँ पे जो भी आपका स्टेट है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद में जो भी आपका ज़िला है वो यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ पे जैसे दोनों चीज़ें सेलेक्ट करते हो स्टेट एंड सिटी, तो यहाँ पे आपको ए ओ कोड मतलब एरिया कोड पूरी चीज़ें यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। वो आप आराम से यहाँ पे डाल सकते हैं जो भी आपका कोड है। ओके, वो कोड डालना होगा यहाँ पे। और उसके बाद में आपको जस्ट लॉगिन अगला मतलब जो भी स्टेप है वो स्टेप आपको नेक्स्ट करना होगा। ओके, चलो मैं डाल लेता हूँ। इसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दोस्तों मेन चीज़ यहाँ पे आती है, यहाँ पे आप जो भी प्रूफ लगा रहे हो वो प्रूफ यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं आधार लगा रहा हूँ तो आधार सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आपको कैंडिडेट का मतलब जो भी फोटो है वो यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। अब कई कैंडिडेट होता है कि फ़ोटो कैसे लगाए, तो फोटो जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो मैं अपनी फ़ोटो यहाँ पे गैलरी में जाता हूँ। गैलरी में जाने के बाद यहाँ पे मैं फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ और इसको क्रॉप कर लेता हूँ। चलो मैं देखता हूँ क्रॉप कैसे करते हैं, आपको बता देता हूँ यहाँ पे। ओके, यहाँ पे जाते हैं ओपन विथ, और यहाँ पे जैसे मैं माइक्रो ऑफिस पिक्चर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं इसको क्रॉप करने वाला हूँ। जैसे ये खुलेगा मैं यहाँ पे एडिटिंग पिक्चर पर जाता हूँ, यहाँ पे क्रॉप ऑप्शन आएगा और इसको मैं यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ। ओके, मैं क्रॉप करूँगा इसको और क्रॉप करने के बाद इसको मैं ओके पर क्लिक कर देता हूँ। जस्ट अपनी फ़ोटो क्लिक क्रॉप हो गई है। यहाँ पे मैं सेव ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जस्ट मैं वापस अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाऊँगा और यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे अपलोड ऑप्शन है, मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। ओके, ये यहाँ पे अपनी फ़ोटो आ गई है। वापस से मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं अपना जो भी थंब है उसको मैं क्लिक कर लेता हूँ। ओके, तो चलिए मैं इसको जल्दी से यहाँ पे क्रॉप कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा थंब भी आ गया है। यहाँ पे मैंने आधार कार्ड भी इसका पीडीएफ भी अपलोड कर दिया है। यहाँ पे जो भी मतलब आपका विलेज है वो विलेज यहाँ पे डालने के बाद नेम और यहाँ पे आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे आप से मतलब सबमिट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे पूरा जो भी आपने डिटेल भरी है वो पूरी आपके सामने आ जाएगी। उसको आपको पूरा को देखना है और जस्ट अगर सही है तो आपको कंफर्म करना है। अगर कोई भी मिस्टेक दिख रही है आपको तो यहाँ पे आपको एडिटिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है। चलिए मेरा सब ठीक है तो मैं यहाँ पे कंफर्म कर लेता हूँ। कन्फर्म करने के बाद यहाँ पे आपको ओटीपी और बायोमेट्रिक ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको ओटीपी पर अगर ओटीपी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं तो आप ओटीपी पर क्लिक करके भी आप आराम से ये सिग्नेचर कर सकते हो कैंडिडेट का। जो आपका मतलब जो सिग्नेचर नहीं लगाते हो और जो पर्सनल फोटो लगा के नहीं बनाते हैं तो उसके अंदर आपको दो बार ओटीपी की जरूरत पड़ती है, लेकिन इसके अंदर आपको केवल एक बार ओटीपी की जरूरत पड़ती है और एक बार ओटीपी लगाने के बाद आपका पैन कार्ड आराम से बन जाता है। ओके, तो यहाँ पर आपको जस्ट जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डालने के लिए बोला जाता है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कैंडिडेट के पास ओटीपी चली जाएगी। वो ओटीपी आपको यहाँ पे कैंडिडेट के पूछ के आराम से आप यहाँ पे लगा के वेरीफाई कर सकते हैं।
जैसे ओटीपी दर्ज करते हो तो यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपका ओटीपी सही होगा तो यहाँ पे आपका मतलब आधार कार्ड बन के, सॉरी पैन कार्ड बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इस सिग्नेचर प्रोसेसिंग ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, ओके। और यहाँ पे इस सिग्नेचर सक्सेसफुल now और रीडायरेक्ट टू इंटर पोर्टल, मेरा जो भी पोर्टल है इस पर रीडायरेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे अपना वो मतलब पैन कार्ड बनकर तैयार हो गया है, यानी कि अब अपना जो पैन कार्ड है वो सक्सेसफुल सब कुछ जो भी आपने किया है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे आपको ट्रैक नंबर मिलता है, आप यहाँ पे ट्रैक भी कर सकते हैं इन नंबरों से। जो कैंडिडेट का आधार नंबर, सॉरी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दी थी उनके पास भी यह ट्रैक नंबर जाएंगे, तो आप ट्रैक से, ट्रैक नंबर से भी आप आराम से ट्रैक कर सकते हैं आपके पैन कार्ड को कि कहाँ तक आपका पैन कार्ड पहुँचा है। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक से कमेंट जरूर कीजिएगा। अदर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है, फिर मिलेंगे नए वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।